कभी कभी तो शर्म आती है भाई, शर्म आती है। Bhojpuri भाषा के होकर एक Bhojpuri स्टार के बारे में इतना ज़्यादा नेगेटिव फैलाना, कहाँ से आती है इतनी नेगेटिविटी भाई? जी हाँ, आप थंबनेल देखकर समझ गए होंगे ना कि मैं क्या बोलने वाला हूँ। जी हाँ, धिक्कार है वैसे लोगों को, धिक्कार है। वीडियो को अभी लाइक करना चालू कर दीजिए। खेसारी लाल यादव इन दिनों इतना बज रहे हैं, अक्षरा सिंह इन दिनों इतना बज रही है कि विरोधी लोग ना भाई पगला गए हैं, बौरा गए हैं भाई, बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं, पता नहीं क्यों। तो मैंने कल अ, दो तीन वीडियो ऐसा देखा था पिछले दिनों, लेकिन कल मैंने एक वीडियो देखा जिसमें सच में मुझे ना कभी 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 दया आता है विरोधियों पर कि उनके पास टॉपिक नहीं है तो वो ये वीडियो बना रहे हैं कि खेसारी लाल यादव को अक्षरा सिंह ने चप्पल से मारा। जी हाँ, ये कोई टॉपिक होता है भाई? ये कोई टॉपिक होता है? आपने देखा है क्या कभी कि अक्षरा जी ने मारा है? कभी देखा है आपने? नहीं देखा है ना। लेकिन विरोधी बोल रहे हैं। इतनी ज़्यादा घटिया तरह की मानसिकता रखने वाले लोग सच में कहाँ से आते हैं? इतना नेगेटिविटी कहाँ से लाते हैं भाई? मैं वो सोच रहा हूँ। इनके पास कोई काम नहीं है, खा पी कर बस एक ही काम है कि खेसारी लाल यादव के बारे में कुछ भी बोलो, कुछ भी बोलो, बेतुका बातें बोलो। तमाम चीज़ें जो नेगेटिविटी फैलाते हैं Bhojpuri में, मैं सोचता हूँ कि कैसे इसे कंट्रोल किया जाए, बड़ा बुरा लगता है। आप बताइए, मैं चैनल का नाम लेना नहीं चाहता हूँ, मैं क्या नाम लूँ यार उनका, क्या नाम लूँ? घटिया लोग ऐसा घटिया हरकत करते हैं, कितना बुरा लगता है। आप बताइए, Bhojpuri के होके हाँ आप कटाक्ष कीजिए खेसारी जी पर, आपका हक है, लेकिन तरीके से करो ना। अक्षरा सिंह ने कब चप्पल से मार दिया हमको नहीं पता चला, आपको पता चल गया। मजाक बना के रखे हो क्या Bhojpuri को? बोलो कि तुम्हारा स्टार का गाना नहीं आ रहा है, नहीं बज रहा है, तो कुछ भी तो बकचोदी करना पड़ेगा आप लोगों को, वही बकचोदी आप लोग कर रहे हो। चलो कोई मसला नहीं है, आप लोग अपना अपना काम करते रहो, लेकिन ऐसे आप खेसारी जी को सपोर्ट करो, खेसारी लाल जी को आप लोग आगे बढ़ाओ। घंटा कौन क्या बोलता है आपको ध्यान नहीं देना है। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।